Hello friends, welcome back to another video tutorial from KB'S Biology. Today we will discuss about neural control and coordination. इस वीडियो में हम क्या बात करने वाले हैं, neural control and its coordination का जो नया human physiology का चैप्टर है उसके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। और ये जो वीडियो है ये सब ये ओवरव्यू है इस ये चैप्टर का। तो ये जो वीडियो है ये ओवरव्यू है इस चैप्टर का, तो इसके बारे में हम यहाँ पे देखते हैं। तो यहाँ पे देखो जो न्यूरल है, न्यूरल कंट्रोल, तो न्यूरल कंट्रोल क्या होता है कि जो हमारे बॉडी में जो ऑर्गन्स रहते हैं जिसका फंक्शनिंग जो है वो क्या करता है, कोऑर्डिनेट होता है, क्योंकि वो उसको होम्योस्टेसिस जो है हमारे बॉडी का होम्योस्टेसिस मेंटेन करने के लिए इसका हेल्प होता है। तो वो कैसे, तो देखो ये होम्योस्टैटिस, ये होम्योस्टेसिस मेंटेन करने का क्या काम है और क्यों करते हैं। तो यहाँ पे देखो, जो मान लो यहाँ पे कि जो हार्ट रेट है, एग्जाम्पल, एग्जाम्पल यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे एक पर्सन जो है वो रनिंग कर रहा है, रनिंग, और ये क्या कर रहा है, फिजिकल एक्सरसाइज कर रहा है, बराबर, physical exercise. In that time the person will required oxygen demand, right. उसके बाद वो उसको एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है, एनर्जी। देन यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे ब्लड फ्लो जो है वो उसकी ज़रूरत पड़ती है, ब्लड फ्लो की, क्योंकि जो एनर्जी और ऑक्सीजन का डिमांड है वो ब्लड से कंप्लीट होता है, बराबर, वो हमने पिछले सीरीज ऑफ वीडियो में देखा है। तो यहाँ पे होगा क्या, जो ब्लड फ्लो है यहाँ पे इंक्रीज होता है। तो ब्लड फ्लो इंक्रीज करने के लिए क्या होना चाहिए, यहाँ पे हार्ट बीट रेट इंक्रीज होना चाहिए। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ब्लड फ्लो इंक्रीज होने के लिए। तो यहाँ पे क्या है, हार्ट का फंक्शनिंग जो है वो यहाँ पे फास्ट हो गया, मगर यहाँ पे क्या होता है, लंग्स, लंग्स का वर्किंग जो है वो फास्ट नहीं होगा, बराबर। इनका, इनका दोनों को कोऑर्डिनेशन नहीं होगा तो यहाँ पे लंग्स का फंक्शनिंग अच्छे से नहीं होगा। ओके, तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे जो ऑक्सीजन का डिमांड है वो कंप्लीट नहीं होगा। ओके, क्यों? यहाँ पे रेस्पिरेशन रेट जो है रेस्पिरेशन रेट ये क्या होता है, ये सेम रहता है नॉर्मल कंडीशन में। क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्या, क्या नहीं होगा, यहाँ पे Coordination नहीं होगा, तो ये फंक्शन नहीं करेगा और ये ऑक्सीजन की डिमांड यहाँ पे कंप्लीट नहीं कर पाएगा। तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे ये हमारी बॉडी में डिसफंक्शनिंग हो जाता है। ओके, ऑर्गन का डिसफंक्शनिंग होता है। तो ये Neural control इसलिए इम्पोर्टेंट है, होम्योस्टेसिस मेंटेन करने का काम ये इम्पोर्टेंट इसीलिए है क्योंकि हमारे बॉडी के जो ऑर्गन्स है वो क्या मेंटेन हो जाए और उनका फंक्शनिंग जो है वो कंट्रोल में रहे और ये अच्छे से फंक्शनिंग करे, वो डिसफंक्शनिंग नहीं करना चाहिए। इसीलिए ये सब Neural control और मेन ये हेल्प करती है किसके लिए, होम्योस्टेसिस मेंटेन करने के लिए। उसी प्रकार ये जो Coordination है, Coordination क्या है, Coordination मीन्स क्या, देखो एक पर्सन, ओके, ये जो एक पर्सन है ये इससे बात कर रहा है, बराबर, तो इनका दोनों का Coordination हो गया, ये दोनों क्या कर रहे हैं, बात कर रहे हैं, तो ये दोनों का क्या है, Coordination है। उसी तरह हमारे बॉडी में भी Coordination होता है। जैसे कि मान लो यहाँ पे हमारा ब्रेन है, ओके, तो ब्रेन क्या करता है, जो डिफरेंट ऑर्गन्स है, ओके, हार्ट, लंग्स, किडनी, ये जो ऑर्गन्स है उनको क्या करता है, वो कोऑर्डिनेट करता है और उनके साथ संपर्क करता है। तो ये इसको क्यों, ये Coordination क्यों करना चाहिए और क्यों ज़रूरी है, तो इसीलिए ये ज़रूरी है। ओके, तो इसका एग्जाम्पल क्या है, एग्जाम्पल देखो यहाँ पे, एग्जाम्पल Coordination का। तो ये जो पर्सन है वो एक यहाँ पे एक्सरसाइज कर रहा है, उसकी ये डिमांड है। तो यहाँ पे क्या होता है, हार्ट रेट इंक्रीज होता है, हार्ट रेट इंक्रीज होता है। किडनी क्या करती है, किडनी रेनिन एंजियोटेंसिन क्या करती है, रेनिन सिक्रेट करके वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे ब्लड वेसल का जो है वो वाइड करते हैं ब्लड वेसल्स, और ब्लड वेसल्स वाइड करके यहाँ पे ब्लड प्रेशर और ब्लड फ्लो इंक्रीज करते हैं, बराबर। उसके बाद लंग्स का क्या कर, काम है, वो रिस्पिरेशन रेट इंक्रीज करते हैं, रिस्पिरेशन रेट। तो ये सब का क्या है, डिफरेंट फंक्शनिंग है, मगर वो इंटर रिलेटेड है। ओके, ये को रिलेटेड है और इनका इंटर रिलेट को रिलेट होके ये इसकी डिमांड जो है ये रनिंग कर रहा पर्सन, जो एक्सरसाइज कर रहा पर्सन है, उसका डिमांड वो कंप्लीट करते हैं। तो इस प्रकार होता है Coordination. ओके, तो हमारे बॉडी में दो टाइप्स के Coordination होते हैं, एक होता है केमिकल Coordination और दूसरा वाला होता है Neural Coordination. तो जो केमिकल Coordination है उसको हम क्या कहते हैं, न्यूरल और केमिकल। केमिकल Coordination को एंडोक्राइन, एंडोक्राइन Coordination भी कहते हैं, एंडोक्राइन। ओके, तो इसमें जो Neural Coordination है ये क्या है, एक पॉइंट टू पॉइंट है। मीन्स हमारे बॉडी के जो जितने भी सेल्स है, टिश्यूज है, वहाँ पे वो प्रेजेंट है। इसीलिए ये Neural Coordination क्या है, faster than the chemical reaction और केमिकल Coordination. तो Neural Coordination क्या है, बहुत ज़्यादा फास्ट वर्क करता है as compare to endocrine Coordination और chemical Coordination. For that in this particular videos और series of videos we will discuss about neural control and its coordination. In that we will discuss about reflex action, reflex action. उसके बाद हम देखेंगे उसका जो axon, axon का कंडक्शन, उसके बाद impulse conduction in across, impulse conduction across the neurons. Okay, जो जितना भी है न्यूरॉन, न्यूरल कंट्रोल में वो सब हम सीरीज ऑफ वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करो, शेयर करो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.